Hello friends, welcome to Student Pedia. आपका स्वागत है दोस्तों मेरे चैनल में। आज के इस वीडियो में मैं बात करने जा रहा हूँ DOCUMENTS REQUIRED क्या क्या होती है इंटरमीडिएट और ग्रेजुएशन में आप ADMISSION लेने जाते हैं उस वक्त आपको जो है कॉलेज क्या क्या यहाँ पर डिमांड करती है डॉक्यूमेंट्स। इस वीडियो में सारी जानकारी दूँगा आपको, DOCUMENTS REQUIRED क्या क्या लेकर जाना है आपको, क्या क्या डॉक्यूमेंट्स यहाँ पर लगते हैं, ठीक है। ओवरऑल यहाँ आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है। अगर आप ADMISSION लेने जा रहे हैं तो अभी ADMISSION करवाते हैं या बाद में कभी ADMISSION लेंगे तो ये डॉक्यूमेंट्स आपको वहाँ, वहाँ प्रोवाइड करना होगा, ठीक है, जो डिमांड करती है कॉलेज। शुरू करने से पहले बतला दूँ, काफ़ी बेनिफिशियल चैनल है मेरा, मैंने काफ़ी सारे जो है स्कॉलरशिप के वीडियोस कवर किया, ठीक है, और जो है कॉलेजेस को कवर किया अपनी वीडियोस में। आप सर्च कर सकते हैं Student Pedia स्कॉलरशिप, तो वो सर्च लिस्ट में अवेलेबल हो जाएगा। आपको कुछ भी जानना हो तो नीचे कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं। चलिए बतलाते हैं क्या क्या यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स आपको कॉलेज यहाँ पर मांगती है, ठीक है। रिक्वायर्ड यहाँ पर होता है ADMISSION लेने से पहले आपको लेकर जाना होता है, वहाँ वेरिफिकेशन होता है, वहाँ आपका मार्कशीट और जो बाकी डॉक्यूमेंट्स है उसके बाद आपको यहाँ पर ADMISSION मिलता है। तो सबसे पहले बता दें, काफ़ी काम का जो मार्कशीट होता है वो टेंथ का यहाँ पर मार्कशीट है, दस क्लास की मार्कशीट जो होगी टेंथ क्लास की, ठीक है, वो यहाँ पर सबसे काम का रहता है, इसे संभाल के रखिए। जो ओरिजिनल मार्कशीट है आपका, ये सबसे पहले मैं बता दूँ, ओरिजिनल मार्कशीट जो है आपका यहाँ पर एज प्रूफ भी है। बहुत से कॉलेजेस में सिर्फ जो एज देखा जाता है वो टेंथ के बेसिस पे देखा जाता है और जो है CERTIFICATE नहीं लिया जाता, इसलिए टेंथ CERTIFICATE जो है उसे संभालिए, उसी के बाद आपको ADMISSION लेगा और ये आगे तक काम आता है। यहाँ पर मैं बता दूँ जो है tenth passing to verify your date of birth, यहाँ पर देख सकते हैं आप, जैसा कि मैंने बोला दस क्लास यहाँ पर मार्कशीट जो है एज को वेरीफाई करने के लिए लिया जाता है और किस बोर्ड से आप हैं वो भी वेरीफाई यहाँ पर किया जाता है। दस बारह की मार्कशीट आपको यहाँ पर लेके जानी होगी। अगर आप ग्रेजुएशन और इंटरमीडिएट में ADMISSION लेते हैं तो टेंथ में इंटरमीडिएट, इंटरमीडिएट में लेंगे तो टेंथ क्लास की और ग्रेजुएशन में लेंगे तो दोनों साल की आपको यहाँ पर जो है लगती है। यहाँ आपको जो है रिजल्ट दिखाना पड़ता है। पासिंग CERTIFICATE की बात करें तो अगर ग्रेजुएशन में ले रहे हैं तो टेंथ और ट्वेल्थ दोनों की, और सिर्फ इंटरमीडिएट में ले रहे हैं तो दस क्लास की यहाँ पर पासिंग CERTIFICATE आपको दिखानी होती है। पासिंग CERTIFICATE कॉलेज और स्कूल जो है आपका वो प्रोवाइड आपको कर देता है। माइग्रेशन CERTIFICATE बता दें, माइग्रेशन CERTIFICATE के बिना आपका जो है यहाँ पर ADMISSION नहीं होगा। किसी स्कूल से आप माइग्रेट करते हैं, जैसे अगले में जाते हैं, प्रमोट होते हैं और कहीं और ADMISSION लेते हैं तो माइग्रेशन, माइग्रेशन CERTIFICATE आपको प्रोवाइड करती है प्रीवियस वाली आपकी कॉलेज या स्कूल, ठीक है, उसे लेकर जाना होता है यहाँ पर आपको, और उसके बाद यहाँ आपको ADMISSION मिलता है और वो माइग्रेशन CERTIFICATE रख लिया जाता है कॉलेज की तरफ से, ताकि आप कहीं और ADMISSION ना लें। माइग्रेशन CERTIFICATE इंपॉर्टेंट पार्ट है ADMISSION का, इसे रख लीजिए। वेरिफिकेशन में भी आपको यहाँ पर देना पड़ता है माइग्रेशन CERTIFICATE, और किस स्कूल से आए हैं ये भी आपको यहाँ पता चलता है उससे, ठीक है, कॉलेज, तो इसे रख लीजिएगा। माइग्रेशन CERTIFICATE आपको सबमिट करना पड़ता है कॉलेज में। कैरेक्टर CERTIFICATE इशू बाय टेंथ और ट्वेल्थ स्कूल, तो मैं बता दूँ कैरेक्टर CERTIFICATE नॉर्मली ऐसे नहीं रिक्वायर्ड कर, करती है कॉलेज, पर कैरेक्टर CERTIFICATE आप जॉब करेंगे, जॉब करेंगे तो कैरेक्टर CERTIFICATE की डिमांड की जाती है और आपको कैरेक्टर CERTIFICATE जो है वो दिखलाना पड़ता है, ताकि आपका जो है कैरेक्टर CERTIFICATE यहाँ पर जो स्कूल आपको बताई है किस तरह का स्टूडेंट था वो आपको यहाँ पर मिल सकता है और जान सकती है कोई कंपनी जहाँ जॉब आप करेंगे, किसी भी गवर्नमेंट जॉब में जाएँगे तो कैरेक्टर CERTIFICATE यहाँ पर रिक्वायर्ड रहेगा। रेसिडेंशियल CERTIFICATE बता दें, नॉर्मली रेसिडेंशियल और डोमिसाइल CERTIFICATE REQUIRED रहता है, क्योंकि जो दूसरे स्टेट से लोग आते हैं दूसरे, ठीक है, तो उनका कहाँ से है, किस जगह से है, इसलिए वहाँ आपको प्रोवाइड करना पड़ता है ये रेसिडेंशियल CERTIFICATE और डोमिसाइल CERTIFICATE, ताकि आप पता चल सके आप कहाँ से आए हैं, किस स्टेट से हैं और कहाँ, क्योंकि बहुत जगह होता है रिजर्वेशन दिया जाता है स्टेट के बेसिस पे, इसलिए इसकी रिक्वायरमेंट होती है और आपको ये प्रोवाइड करना पड़ता है। और स्कॉलरशिप की जो फॉर्म है वो भी फिलअप करेंगे तो आपको ये वहाँ पर डालना पड़ेगा। रेसिडेंशियल एक इंटीग्रल पार्ट है, ठीक है, इंपॉर्टेंट पार्ट है वहाँ पर, उसे भी आपको यहाँ पर इसलिए रेसिडेंशियल बनवा लीजिए, अगर बनवाए नहीं है अभी तक तो आपको यहाँ पर काम पड़ने वाला है आगे भी। आधार कार्ड की बात करें तो आधार कार्ड यहाँ पर लेना आजकल मस्ट हो गया है, क्योंकि यहाँ पर जो है आधार कार्ड की कॉपी लगती है और आधार कार्ड प्रूफ है, हमारा आईडी कार्ड है एक तरह से देखा जाए तो, इसलिए आधार कार्ड भी लेकर आप जाइए। मेडिकल CERTIFICATE मैं बतला दूँ, सब जगह यहाँ पर मेडिकल CERTIFICATE नहीं माना मांगा जाता। किसी किसी स्कूल और कॉलेजेस में आपको है मेडिकल CERTIFICATE के डिमांड करते हैं कॉलेज, जो आपको प्रोवाइड करना मस्ट होता है, ठीक है। मेडिकल CERTIFICATE आपको वहाँ जो है कॉलेज हॉस्पिटल से आपका ये इजली बन जाएगा, पर हर जगह ये मेडिकल CERTIFICATE नहीं माना जाता, इसलिए आप देखिए जहाँ पर रिक्वायरमेंट है उसी पर बनवाइए। O B C, S, S C, S T और मैं बतला दूँ एक यहाँ पर मेंशन नहीं है, वो है इकोनॉमिक जो है जनरल्स को जो मिल रहा है ई डब्ल्यू एस CERTIFICATE, वो बनवाना यहाँ पर पड़ेगा। O B C, S C, S T CERTIFICATE क्यों बनवाना पड़ता है तो मैं बतला दूँ, कुछ सीट, सीट्स जो होती है रिजर्व रहती है O B C, S C, S T के लिए, तो वेरीफाई करने के लिए कि वो है या नहीं, तो इसलिए यहाँ पर जो है आपको ये प्रोवाइड करना पड़ता है कॉलेजेस को, ताकि वो आपको ADMISSION दे दें उसके बेसिस पे। और अगर आपके पास मैं बतला दूँ अगर नहीं है, पुराना है, तो यहाँ पर क्या करना रहता है, आपको CERTIFICATE जो है वो पुराना ही वाला सबमिट करना पड़ता है, और जब न्यू आती है तो न्यू आपको यहाँ पर प्रोवाइड करना पड़ता है। और बाई चांस आपका बना हुआ नहीं है और आप फिलअप कर देते हैं तो बहुत से कॉलेजेस में आपको जो है जनरल वाले फ़ी को पे करना पड़ता है एक्स्ट्रा, और जनरल जितने पे करते हैं फ़ी उनका ज़्यादा रहता है तो वो पे करना पड़ेगा, और बाद में जो है प्रोवाइड करना पड़ता है ओबीसी CERTIFICATE, तो आपको रिफंड कर दिया जाता है वो पैसा। पेरेंट्स इनकम की बात करें तो यहाँ पर CERTIFICATE नॉर्मली आपको जो है किसी किसी कॉलेज में डिमांड किया जाएगा, पर जो आप एट अ टाइम जब स्कॉलरशिप की जो फॉर्म फिलअप करेंगे आप या स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई करेंगे तो आपका पेरेंट CERTIFICATE यहाँ पर मस्ट है, आपको प्रोवाइड करना पड़ेगा। Anti ragging affidavit on rupees ten stamp paper, तो मैं बतला दूँ ये सब जगह एंटी रैगिंग जो है एफिडेविट वो अलग-अलग होता है, एफिडेविट करवाना नहीं होता है, बहुत जगह डिक्लेरेशन फॉर्म रहता है, एक फॉर्म आपको प्रोवाइड कर दिया जाएगा, उस पर साइन करना पड़ता है एंटी रैगिंग के लिए। और जहाँ आपको बोले एंटी रैगिंग एफिडेविट कराना है तो टेन रुपीज़ का स्टम्प आपको पेपर वहाँ पर देना पड़ता है, ताकि आप जो है वहाँ एंटी रैगिंग जो है उस पर आप एफिडेविट करवा लें और एंटी रैगिंग डिक्लेरेशन फॉर्म पे साइन कर दें। रिलीजियस CERTIFICATE, तो रिलीजियस CERTIFICATE की बात करें तो यहाँ जो है किसी किसी इंस्टीट्यूशन में आपको रिलीजियस जो है रिलीजन के बेसिस पे यहाँ पर आपको मेरे यहाँ पर चांसेस रहते हैं कि आपको यहाँ पर रिजर्वेशन मिलता है। जैसे मैं संत जेवियर की बात करूँ तो यहाँ पर आपको है इस, इस क्रिश्चियन वाले स्टूडेंट्स का यहाँ पर रिजर्वेशन है तो उनको प्रोवाइड करना पड़ेगा क्रिश्चियन CERTIFICATE जो आपका चर्च से बनता है। उसी तरह बाकी अगर कहीं है तो आपका यहाँ पर रिलीजियस का प्रूफ देना पड़ता है, रिलीजन का प्रूफ देना पड़ता है, जहाँ रिलीजियस के बेसिस पे आपको जो है प्रोवाइड किया जा रहा है रिजर्वेशन, ठीक है। और मैं बता दूँ any other under regarding term condition from the student और पेरेंट और बोथ, तो यहाँ पर साइन बहुत सारे और भी है पर उतने नॉर्मली जो खास थे यही है, आप देख सकते हैं। इतने CERTIFICATE आपके पास मस्ट होने चाहिए जो नॉर्मली आपसे रिक्वायरमेंट करती है। बाकी जो है वो साइन आपसे नॉर्मली साइन भी करते हैं तो वहाँ चलता है। पेरेंट और डिक्लेरेशन फॉर्म ये वगैरह, जैसे एंटी रैगिंग की बात करें तो वहाँ डिक्लेरेशन फॉर्म में बस साइन आप करेंगे तो चल जाएगा आपका काम वहाँ पर। फिर भी कुछ भी पूछना हो तो मुझसे पूछ सकते हैं और जो सर्टिफिकेट्स हैं उनको बनवा लीजिए, कोशिश कीजिए जल्द बनवाने का। अगर आपके पास कास्ट CERTIFICATE नहीं है, रेसिडेंशियल CERTIFICATE नहीं है तो अप्लाई जो ADMISSION लेंगे तो उस टाइम पे आपको ये सब जो है रिक्वायरमेंट रहेगी, ठीक है। और जो है कॉलेज डिमांड करती है सब सर्टिफिकेट्स के लिए, तो कोशिश कीजिए बनवा लीजिए। कुछ भी पूछना हो तो कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं। आपके फ्रेंड भी ADMISSION ले रहे हैं तो उनको शेयर कर दीजिए ये वीडियो, ताकि जो है वो भी देख ले और जान सके क्या क्या यहाँ पर जो है वो CERTIFICATE आता है, पूछा जाए, मांग, पूछा जाएगा कॉलेज में और प्रोवाइड करने के लिए बोला जाएगा, ठीक है। और फ़ोटो अपना जो है फ़ोटो यहाँ पर रख लीजिएगा, फ़ोटो बहुत ज़रूरी है, स्टम्प साइज और जो है यहाँ पर फ़ोटोज़ जो है आपका पासपोर्ट साइज वो भी फ़ोटो रख लीजिएगा। Thanks for watching, best.